Hello everyone, welcome to the channel Gyapanacademy. चलिए आज के इस वीडियो में हम लोग समझते हैं फिजिक्स का अगला टॉपिक जिसका नाम है परिनालिका और इसको इंग्लिश में बोलते हैं solenoid. इसके साथ साथ हम कुछ और टॉपिक्स को भी कवर करेंगे। सबसे पहले समझते हैं परिनालिका किसे कहते हैं। देखिए, इसके लिए आप लोगों को एक बेलनाकार आधार लेना पड़ेगा जो क्या हो, अंदर से खोखला हो। बेलनाकार आधार मतलब समझते हैं बेलन के आकार का आप लोगों को एक बेलन लेना है जो अंदर से क्या हो, खोखला हो। जैसे कि आप लोगों को दिखा दे रही हूँ इस तरीके का, देख रहे हैं ये बेलन है, ठीक है, और अंदर से देखिए ये खोखला है, ठीक है, खाली है। इसी को बोला जाता है खोखला बेलनाकार आधार, ठीक है। और ऐसा लेना है आप लोगों को आधार जो कुचालक हो, जिससे विद्युत धारा प्रवाहित ना हो सके। देखिए ये भी क्या है, कुचालक है, लकड़ी का है, ठीक है। अब आप लोगों को लेना है तांबा का तार या फिर कोई भी विद्युत विद्युत रोधी तार। विद्युत रोधी तार मतलब समझते हैं वह तार जिस पर पतली परत चढ़ी हो ताकि करंट ना मारे, बाहर करंट ना जा पाए, हम लोग से क्या हो जाए, रक्षा हो, सेफ्टी हो, ठीक है। तो उस तरह का विद्युत रोधी तार ले लीजिए या फिर तांबा का तार ले लीजिए। और जैसे कि देखिए मैं यहाँ पर एक तार ले रही हूँ, दिखाई दे रहा है, बहुत पतला है, दिख नहीं रहेगा, दिख नहीं रहा होगा आप लोगों को। देखिए यही है तांबा का तार, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, आप जो ये बेलनाकार आधार लिए हैं, यानी कि बेलन का आधार लिए, एक आधार है, इसी पर इस तार को क्या करना है, लपेटना है। कैसे लपेटना है इस पर मैं दिखा दे रही हूँ। ऐसे कर कर, ऐसे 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 ऐसे, मतलब इसी तरह ऐसे लपेटना है कि एक दूसरे के ऊपर चढ़े नहीं, लेकिन बहुत पास पास सटे सटे हो, ठीक है। जैसे कि आप लोग देख ही पा रहे हैं, इस तरह कर कर लाकर और इन दोनों तारों को बैटरी से जोड़ देना है, ठीक है। कुंजी लगाना है तो लगा लीजिए, ठीक है। ये हो गया प्लस और ये हो गया माइनस। धारा किधर से प्रवाहित होगी, इधर से प्रवाहित होगी, ठीक है। एक बार फिर से मैं आप लोगों को ये बता दे रही हूँ, ये हो गया आप लोगों का बेलनाकार आधार, जैसे कि ये, और इस पर आप लोगों को तांबे के तार या फिर कोई भी विद्युत रोधी तार लपेटना है। कैसे, देखिए ऐसे पकड़ना है, पीछे से लेकर गई हूँ, देखिए ये पीछे से गया है फिर बाहर ऐसे आया है, ये भी बिल्कुल पीछे से लेकर जाना है, ठीक है। और इस तरह बाहर ऐसे लाना है, फिर पीछे, फिर आगे, फिर पीछे, फिर आगे, ऐसे कर कर पास पास लपेटना है, ठीक है। जैसा कि आप लोग देखिए, पास से देखिए, और ऐसे कर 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 आप लोगों को लपेटना है। ये अरेंजमेंट जो है ये परिनालिका का है, ठीक है। ऐसे देखिए, एक मिनट, ये हो गया ना, देख पा रहे हैं आप लोग इसको, हाँ एक मिनट, हाँ अब देखिए ये अंदर से गया है ऐसे, फिर बाहर आया है, फिर अंदर, फिर बाहर, फिर अंदर, फिर बाहर, फिर अंदर, फिर बाहर, फिर ऐसे बाहर आ गया है। बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर ये अंदर से गया है, फिर बाहर, फिर अंदर, फिर बाहर, फिर अंदर, फिर बाहर और फिर बाहर आ गया है, बिल्कुल उसी तरह। और इसमें से धारा कैसे प्रवाहित होगी, ऐसे प्रवाहित होगी, अंदर से फिर बाहर आएगी, यानी कि इस तरह, फिर ऐसे होकर अंदर जाएगी, फिर बाहर आएगी, फिर ऐसे ऐसे चलते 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 क्या होगा, ऐसे आ जाएगी धारा, फिर ऐसे, फिर फिर ऐसे गोल गोल कर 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 इसमें आ जाएगी। यानी कि इस तार को सिर्फ हम लोग कुंडलित किए हैं। क्या किए हैं, कुंडलित। इसको क्या बोलते हैं, कुंडलित करना। जैसे कि देखिए इसको हम लोग निकाल भी सकते हैं, अब ये कुंडलित हो गया ना, अब हम लोग निकाल भी सकते हैं। देखिए ये कुंडलित तार हो गया। अब ये बेलनाकार आप आधार इसमें लगाएंगे नहीं भी ना, तो ये क्या हो गया, कुंडलित तार हो गया। और इसी को लाकर बैटरी से जोड़ दिया जाता है और इसी अरेंजमेंट को, इसी व्यवस्था को क्या बोलते हैं, परिनालिका बोलते हैं। इससे होता क्या है, जब इसमें से विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं, अब मैं इसको रख दूं, देख लीजिए जरा ध्यान से, यही है कुंडलित तार। इसको निकाल दीजिए, इस बेलना आकार आधार को इसको निकाल दीजिए या फिर इसी में रहने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का परिनालिका। ये परिनालिका का व्यवस्था है, अरेंजमेंट है। अब इससे होता क्या है, जैसे धारा प्रवाहित करते हैं तो तार में तो क्या होता है, धारा प्रवाहित होने से चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, तो इसमें भी चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा। तो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या होगी, किधर से किधर चुंबकीय क्षेत्र प्रवाहित होगा, तो दिशा निकालने के लिए हम किस नियम का हेल्प लेंगे, मैक्सवेल के दक्षिण हस्त नियम के। उनका दक्षिण हस्त नियम, अंगूठा का नियम क्या कहता है कि जिधर धारा प्रवाहित हो रही है उधर अंगूठा को रखना है और बाकी सभी उंगलियां आपको क्या दिखाएगा, चुंबकीय क्षेत्र रेखा, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा दिखाएगा। तो जैसे कि ये देखिए, ऐसे धारा प्रवाहित हो रही है ना अंदर से ऐसे, तो चुंबकीय बाकी सभी उंगलियां किधर इशारा कर रही हैं, इधर, यानी कि धारा अंगूठे को कि, किधर किए हैं, धारा की दिशा में। इधर धारा प्रवाहित हो रहा है ना, तो अंगूठे को धारा की दिशा में किए हैं, तो बाकी सभी उंगलियां किधर दिखा रही हैं, इधर, ठीक है। तो यानी कि जो चुंबकीय क्षेत्र है वो इधर है, ठीक है। इधर से क्या हो रहा है, ऐसे होकर फिर ऐसे आ रहा है, ऐसे होकर फिर ऐसे आ रहा है, फिर ऐसे होकर ऐसे आ रहा है, यानी कि चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा क्या है, इधर से इधर, या फिर हम लोग बोल सकते हैं ऐसे ऐसे ऐसे, ठीक है। इधर से इधर चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा है। और आप लोग चुंबक में क्या पढ़े हैं, जिधर से चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं निकलती है वो पोल कौन सा पोल होता है, नॉर्थ पोल। तो हम इधर से ही ना चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं निकल रही हैं चारों तरफ, फिर इधर आकर एंटर कर रही हैं, प्रवेश कर रही हैं, तो इधर से निकल रही है, तो इस सिरों को हम क्या बोल सकते हैं, नॉर्थ पोल।
यानी कि उत्तरी ध्रुव, जैसे कि चुंबक में होता है, उसके नॉर्थ पोल से चुंबकीय क्षेत्र निका-, रेखाएं निकलती है और साउथ पोल में एंटर करती हैं। बिल्कुल उसी तरह इस यहाँ से चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं निकल रही हैं तो ये नॉर्थ पोल हो गया, और किस में एंटर कर रही हैं, ये वाले सिरे में, तो इसको साउथ पोल बोल सकते हैं। तो ये हो गया उत्तरी सिरा और ये हो गया दक्षिण, दक्षिणी सिरा। तो यहाँ तक समझ में आ गया ना कि परिनालिका किसे कहते हैं। परिनालिका वह व्यवस्था होती है जिसमें तांबे को तार को कुंडलित किया जाता है और उसके दोनों सिरों को लाकर बैटरी से जोड़ा जाता है, और इसके वजह से वो जो परिनालिका होता है वो क्या हो जाता है, व्यवस्थित हो जाता है और उसका एक सिरा नॉर्थ पोल की तरफ और दूसरा सिरा साउथ पोल की तरफ कार्य करने लगता है। और इसी अरेंजमेंट को, इसी व्यवस्था को बोलते हैं हम लोग परिनालिका। कोई दिक्कत नहीं है, लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। अब चलिए आगे समझिए कि विद्युत चुंबक किसे कहते हैं। देखिए ये भी नाम से ही क्लियर है, विद्युत चुंबक यानी कि वह चुंबक जिसमें से विद्युत धारा प्रवाहित हो तभी वो चुंबक का गुण उत्पन्न करे, नहीं तो उसमें से अगर विद्युत धारा प्रवाहित नहीं किया जाएगा तो वो चुंबकत्व का गुण नहीं दिखाएगा। ठीक है, मतलब ये क्या होता है, अस्थायी होता है। जब तक आप इसमें से विद्युत धारा प्रवाहित करेंगे तब तक ये चुंबक की तरह कार्य करेगा, और जब आप विद्युत धारा को रोक देंगे, उसमें प्रवाहित नहीं करेंगे तो चुंबक की तरह कार्य नहीं कर, करेगा। देखिए कैसे ये विद्युत चुंबक बनता है। बिल्कुल आप परिनालिका ले लीजिए, अभी मैं समझाई ना परिनालिका किसे कहते हैं। ये कुंडलित तार है, वही वाला देख रहे हैं, वही वाला कुंडलित तार है यहाँ पर बन गया है, बिल्कुल उसी तरह है, कोई बदलाव नहीं है, वही वाला परिनालिका ले लेना है। और बस फ़र्क क्या आएगा, आप इसी परिनालिका में ये जो कुंडलित तार है, इसी कुंडलित तार के अंदर अंदर आप एक लो आप लोगों को एक नर्म लोहा डाल देना है। क्या? नर्म लोहा, ठीक है, ये नर्म लोहा एक पतला सा छड़ डाल दिए, ठीक है। और इसी नर्म लोहे को क्या बोलते हैं, क्रोड बोलते हैं। एक नया नाम है इसका, क्रोड, ये याद रखिएगा, क्रोड, ठीक है। तो जब आप इसमें आप एक नर्म लोहा यानी कि क्रोड डालेंगे ना, तो इस परिनालिका से चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं निकल रही थी, वो इस क्रोड को क्या बना देंगी, चुंबक में बदल देंगी। यानी कि अब ये जो क्रोड है ना आप लोगों का नर्म लोहा, अब ये चुंबक की तरह व्यवहार करेगा, और इसका भी ये वाला एक सिरा एन होगा और एस होगा, और ये बिल्कुल चुंबक की तरह क्या करेगा, कार्य करेगा। और हाँ, आप लोग जब तक इस परिनालिका से विद्युत धारा प्रवाहित करेंगे तब तक ये जो नर्म लोहा है वो चुंबक की तरह कार्य करेगा। ऐसे प्रवाहित करेंगे इस तार, कुंडलित तार में से जब तक विद्युत धारा जब तक प्रवाहित होती रहेगी, ये नर्म लोहा क्या होते रहेगा, चुंबक की तरह कार्य करते रहेगा। और जैसे ही यहाँ पर सप्लाई बंद करेंगे, विद्युत धारा नहीं प्रवाहित करेंगे, तो क्या होगा, आप लोगों का ये जो नर्म लोहा है वो चुंबक की तरह कार्य नहीं करेगा, ठीक है। तो ये समझ में आ गया विद्युत चुंबक, इसी को बोलते हैं विद्युत चुंबक। ये जो है ना नर्म लोहा चुंबक की तरह कार्य करने लगता है, विद्युत चुंबक इसी को कहते हैं। अब देखिए इसकी निर्भरता, ये डिपेंड किस किस चीज़ों पर बनता है, फेरों की संख्या पर डिपेंड करता है। जितना ज़्यादा आप फेरा रखेंगे ना, ये फेरा कुंडली तार का, ये देखिए, ये जितना ही ज़्यादा ये कुंडलित तार रखेंगे, जितना ही ज़्यादा, उतना ही ज़्यादा ये आप लोगों का जो नर्म लोहा रहेगा उसमें चुंबकत्व का गुण उतना ही ज़्यादा रहेगा। और दूसरा चीज़ यानी कि आप लोगों का विद्युत चुंबक, विद्युत चुंबक जो है फेरों की संख्या, इस फेरों की संख्या मान लीजिए एन है, उसके क्या होता है, समानुपाती होता है, एन से दिखाते हैं, यानी कि फेरों की संख्या बढ़ाएंगे विद्युत चुंबकत्व का गुण बढ़ेगा, फेरों की संख्या को घटाएंगे विद्युत चुंबकत्व का गुण घटेगा। ठीक है, ये हो गया। विद्युत धारा के मान पर भी विद्युत चुंबकत्व का गुण क्या निर्भर करता है, कैसे, जितना ही ज़्यादा आप इसमें से विद्युत धारा प्रवाहित करेंगे ना, जितना ही ज़्यादा विद्युत धारा का मान रहेगा उतना ही ये क्या होगा, चुंबक पावरफुल होगा। ठीक है, तो ये भी क्या है, ये भी समानुपाती क्या है, आई के। ठीक है, यही विद्युत चुंबक है समानुपाती आई यानी कि विद्युत धारा के मान के, जितना ज़्यादा विद्युत धारा उतना ही ज़्यादा चुंबकत्व का गुण, जितना ही कम विद्युत धारा उतना ही कम विद्युत चुंबकत्व का। ठीक है, आगे देखिए क्रोड के प्रकृति पर आप लोगों को जो नर्म लोहा लेना है ना, आप ऐसा लीजिए जो आसानी से चुंबक में बदल जाए, इसकी प्रकृति जैसा होगी वैसा ही आप लोगों का क्या बनेगा, चुंबक बनेगा। अगर आप लोग अच्छा इसमें क्रोड नहीं डालेंगे अच्छा चुंबक नहीं बनेगा, नर्म और अच्छा क्रोड डालेंगे क्या होगा, बहुत अच्छा चुंबक बनेगा। और उसके साथ साथ और जैसे ही आप लोग इसको बंद करेंगे, विद्युत धारा का मान हटाएंगे, ये बहुत जल्द ही क्या हो जाएगा, नर्म लोहा में चेंज हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, बस परिनालिका और विद्युत चुंबक समझ में आ गया। यहाँ तक लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, बाकी सारी चीज़ें हम लोग नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे। इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।